इन दिनों काजल रागवानी है बाबा की नगरी वारानसी में और अंकुष राजा के साथ उन्होंने एक फिल्म साइन की है तो आपको बता दिया हमने कि क्या कर रही है काजल रागवानी इन दिनों अब क्या कह रही है काजल रागवानी वो भी सुन लेजे जी हाँ काजल रा था तब रिपोर्टर ने पूछ लिया भाई कैसा लगा ये भी बता दीजे ऐसे में का जनरागवारी ने ये कहा कि गाना बहुत ही बहतरी दोनों का गाना बहुत अच्छा है दोनों 24 है और यहां पर खास कर पवन सिंग की तारीफ करते हुए उन्होंने बहुत कुछ कहा कि प पर वो भोजपुरी को ले जा रहे हैं वो वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं साथ ही यहां पर अपने और पवन सिंग के बारे में बात करते हुए काजल रागवानी ने ये कहा कि पवन सिंग के साथ उनकी फिल्म आने वाली है कैसर हो जाला प्यार जिसके शूटिंग मुं आपको सबसे बहतर लगा तो यहां पर काजल रागवानी थोड़ी बचती बचाती तो लज़र आई लेकिन यहां पर पवन सिंग को एक बहतरीन सिंगर बताते हुए ये उन्होंने मंसा अपनी क्लियर कर दी कि वो किस की तरफ है यानि कि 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 का गाना उन्हें सबसे अच्छा लगा तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि काजल रागवानी को पवन सिंग का गाना अच्छा लगा है और इसकी तारीफ करते ठक ने रही है काजल रागवानी भूजपुरी जगत की होट और मसाले दर गौसिप के लिए हमें सबस्क्राइब करना बिल्कु नयोंदा करना अच्छा लिए हमें अच्छा, इसकी टारीफ कर दो अच्छा.